नमस्कार, इंडिया वॉइस देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ PoojaJha. बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। झारखंड कैबिनेट की आज एक अहम बैठक होनी है। प्रोजेक्ट भवन में शाम चार बजे ये बैठक होनी है। बैठक में कई महत्वपूर्ण मामलों पर चर्चा होगी। बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं, झारखंड कैबिनेट की आज बैठक होगी। प्रोजेक्ट भवन में शाम चार बजे ये बैठक होगी और इस बैठक में कई महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा होगी। सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में कैबिनेट की ये बैठक होगी। 27 फरवरी से झारखंड का बजट सत्र शुरू हो रहा है। 24 मार्च तक विधानसभा का ये बजट सत्र चलेगा। 3 मार्च को सरकार अपना बजट पेश करेगी। ये बजट हेमंत सरकार का आखिरी पूर्ण बजट होगा। अगले साल सदन में लेखा अनुदान पेश करेगी हेमंत सोरेन सरकार। जी हां, बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं। झारखंड कैबिनेट की अहम बैठक होनी है, कई महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा होगी इस बैठक में। शाम चार बजे प्रोजेक्ट भवन में ये बैठक होगी। आपको बता दें, 24 मार्च तक विधानसभा का जो बजट सत्र है वो चलेगा। 3 मार्च को सोरेन सरकार अपना बजट पेश करेगी और आखिरी पूर्ण बजट होगा सोरेन सरकार का ये। अगले साल सदन में लेखा अनुदान पेश करेगी हेमंत सोरेन सरकार। तो बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं, झारखंड कैबिनेट की अहम बैठक होनी है आज शाम चार बजे प्रोजेक्ट भवन में ये अहम बैठक होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे। कैबिनेट के सभी मंत्री इस बैठक में मौजूद रहेंगे, जहां पर प्रदेश के कई मुद्दों को लेकर, कई विषयों पर इस बैठक में चर्चा की जाएगी, कई, कई प्रस्तावों को लेकर चर्चा की जाएगी और ये बजट सत्र को लेकर भी यहां पर चर्चा होगी कि सत्र के दौरान किन-किन मुद्दों पर बात होगी और किन-किन प्रस्तावों को सत्र के दौरान लाया जाएगा। इन सभी को लेकर ये झारखंड कैबिनेट की आज एक अहम बैठक होनी है। प्रोजेक्ट भवन में शाम चार बजे ये अहम बैठक होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में कैबिनेट की ये अहम बैठक होगी आज शाम चार बजे। आपको बता दें, 27 फरवरी से झारखंड विधानसभा का बजट सत्र शुरू हो रहा है। 24 मार्च तक ये बजट सत्र चलेगा। 3 मार्च को सरकार अपना बजट पेश करेगी और ये हेमंत सरकार का आखिरी पूर्ण बजट होगा। अगले साल सदन में लेखा अनुदान पेश करेगी हेमंत सरकार। इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए रांची से राकेश कुमार हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। राकेश, झारखंड कैबिनेट की आज अहम बैठक होने हैं, क्या कुछ इस बैठक को लेकर जानकारी है?
देखिए, चार बजे का समय निर्धारित किया गया है और इस बैठक को हम इसलिए माना जा रहा है कि कई चीजों को पहले से चर्चा चल रही थी कि आखिर विकास की योजनाएं जो चलाई जा रही है राज्य में, उसकी स्थिति क्या है, कितनी राशि का आवंटन किया गया था, उसके खर्च का ब्यौरा क्या था और, और कितनी राशि हो सकता है देने की नौबत आ सकती है, क्योंकि अब खास करके इस सत्र का, इस साल का कहा जा सकता है कि अंतिम क्वार्टर है और ऐसे में तमाम चीजों को लेकर मुख्यमंत्री काफी तेजी से काम कर रहे थे।
जी।
अपने जोहार यात्रा के क्रम में वे पूरे राज्य के कई हिस्सों में जाकर योजनाओं का जायजा भी लिया है। तो ऐसे में योजनाओं को आगे बढ़ाने की पहल कैसे की जा सकती है, इस पर चर्चा होगी। बजट सत्र शुरू होना है, बजट सत्र को लेकर जो तैयारी होती है उसकी तैयारी का भी हो सकता है कुछ अहम फैसले लिए जा सकते हैं। लेकिन कई गंभीर मुद्दे जो चल रहे थे पहले से कि बत्तीस के खतियान या फिर बाकी जो रोजगार को लेकर सवाल खड़े हो रहे थे, उसमें सरकार की कोशिश होगी कि इन सवालों को लेकर सरकार की तरफ से क्या कुछ तैयारी हो गई है, तमाम विभागों में किस तरीके से अब आगे काम करना है, इन सारी चीजों पे आज मंथन होनी है और हो सकता है कि कैबिनेट की बैठक के बाद से कुछ बड़े फैसले लिए जा सकेंगे। जी
बिल्कुल, बैठक में कई महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा होगी और सत्र की अगर हम बात करें तो 27 फरवरी से बजट सत्र भी शुरू हो रहा है। इसको लेकर क्या कुछ प्रस्ताव इस कैबिनेट बैठक में लाए जा सकते हैं जिस पर बजट सत्र में चर्चा हो या प्रस्ताव पारित किए जाने को लेकर बातचीत हो?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो कही जा सकती है कि सभी विभागों को दिशा निर्देश दिए गए थे कि अपने अपने विभागों का पूरा खाका तैयार करके रखें और तो कैबिनेट की बैठक में जब तमाम मंत्री पहुंचेंगे तो तमाम विभागों की क्या स्थिति है अभी की और आने वाले समय में उनका आकलन क्या है, इन सारी चीजों को लेकर भी चर्चा होगी। और बजट की जो तैयारी चल रही है तो तीन मार्च को बजट पेश किया जाना है सदन के अंदर, तो अब इस पे क्या कुछ राशि का होगा, कितनी राशि का बजट होगा और कैसे इसे मीट किया जाएगा, इन सारी चीजों पे भी चर्चा होगी। और कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि बड़ी जिम्मेदारी जो मंत्रियों के ऊपर पहले भी दी जा चुकी है, तो विभागों के माध्यम से किस तरीके से इस राशि का आकलन किया जा सकता है, इन सारी चीजों को लेकर आज की कैबिनेट में बातचीत होगी। और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है जो महत्वपूर्ण चीजें चल रही थी, खास करके जिन मुद्दों को लेकर राज्य में सरकार बनाई गई है, उन मुद्दों को लेकर अब की स्थिति क्या बनती है, क्योंकि सवाल कई तरफ से खड़े किए जा रहे थे कि सरकार अपने तीन साल में कोई काम नहीं कर पा रही है, कई ऐसे पॉलिसियां हैं जिसको लेकर कहीं ना कहीं ऊहापोह की स्थिति बनी हुई है।
जी।
तो आज की कैबिनेट में इन सारे मुद्दों पर अब हो सकता है कि चर्चा होगी और कुछ बड़े फैसले भी हो सकते हैं कि लिए जा सकेंगे। जी
बिल्कुल राकेश, तीन मार्च को सरकार अपना बजट पेश करेगी, तो इस बार के जो बजट में किन किन लोगों को राहत देने का काम किया जा सकता है सरकार की तरफ से?
देखिए, जिस तरीके से राज्य में जो हालात हैं फिलहाल, खास करके कि विकास की योजना यानी कि विभागवार किस तरीके से खर्च किया जाना है, इसको लेकर चर्चा ज्यादा होगी। और राहत की जहां तक बात है तो राज्य में हो सकता है कि कुछ पॉलिसी ऐसी लाई जाए जिससे के माध्यम से किसानों को या बाकी लोगों को लाभ पहुंचाने की कोशिश की जाए, क्योंकि जब से टैक्सेशन का मामला आ गया है, इसको लेकर के जो राशि और खास करके कीमतों की जब बात आती है तो वो जीएसटी के माध्यम से नजर आने लगा है, तो वहां पे शायद राज्य सरकार के जिम्मे काफी चीजें नहीं आ पाएंगी। लेकिन राज्य सरकार का बजट होगा, इसमें लगभग एक लाख करोड़ रुपए की राशि का आकलन पिछले वर्ष किया गया था, तो इस बार कहीं ना कहीं इसमें बढ़ोतरी भी होने की बात कही जा रही है। तो निश्चित तौर पे कहा जा सकता है कि इस बजट राज्य के आने वाले समय में विकास की राज्य की स्थिति का आकलन और तमाम चीजों को लेकर चर्चा कराई जाएगी। तीन मार्च को जब सदन के पटल पर रखा जाएगा बजट की कॉपी, तब जाकर पता चल पाएगा कि आखिर बजट के अंदर क्या है। लेकिन निश्चित तौर पे कहा जा सकता है कि विकास को लेकर सरकार काफी कहीं ना कहीं सक्रिय होती दिखाई पड़ रही है।
जी। राकेश, विपक्ष कई मोर्चों पर सरकार को घेरने की कोशिश करता है, रोजगार के मुद्दा हो या फिर अभी जिस तरीके से अस्पताल के जो नर्स वगैरह थी उन्होंने प्रदर्शन किया था और अनुबंध को लेकर प्रदर्शन किया था, कई मुद्दों पर सरकार को घेरने की कोशिश की जाती रहती है, तो उस पर उससे निपटने के लिए क्या कुछ रणनीति आज की इस बैठक में तैयार की जा सकती है सरकार की तरफ से?
देखिए, अभी की बात की जाए तो एक ताजा उदाहरण मैं बताना चाहूंगा कि अनुबंध पे जो चिकित्सा कर्मी है, लगभग सात हजार राज्य में इनकी संख्या है, लगातार करीब करीब दो हफ्ते तीन हफ्ते से अपना आंदोलन कर रहे हैं।
हम्म।
आमरण अनशन चल रहा है रांची में और राज्य के कई हिस्सों में आंदोलन चल रहा है, लेकिन उनकी मांगों को लेकर कोई भी व्यक्ति संजीदा होता नजर नहीं आ रहा है। तो राज्य सरकार के जिम्मे होगा, विभाग के मंत्री भी आज मौजूद होंगे, तो किस तरीके से उनको समाहित किया जाना है, उनकी नौकरी पक्की होनी है या फिर उनका मानदेय बढ़ाया जाएगा, इन सारी चीजों को लेकर जरूर चर्चा हो सकती है। और साथ ही जिस तरीके से आपने जिक्र किया कि रोजगार को लेकर, तो पहले जिस तरीके से सरकार ने कहा था कि रोजगार को लेकर तेजी से काम किया जाएगा, तो इस पर भी आज हो सकता है कि कुछ बड़े फैसले लिए जा सके। विपक्ष का काम तो निश्चित तौर पे सवाल खड़ा करना है और बीजेपी तमाम मुद्दों को लेकर लगातार सरकार को घेर रही है और विधानसभा के इस बजट सत्र में भी हो सकता है कि इन मुद्दों को लेकर सरकार को घेरने की पहल कर सकती है। जी
बिल्कुल, बजट की बात हो रही है तो केंद्र से जो बजट राज्य सरकार को आवंटित किया था उसमें से आधे से ज्यादा वो खर्च नहीं कर पाई थी तय समय तक। क्या वो बजट अब सरकार सही जगह सही जगह पर सही योजनाओं पर खर्च कर उस बजट को पूरा कर चुकी है? क्योंकि तीन मार्च को सरकार अपना दूसरा नया बजट पेश करेगी।
देखिए, ये पूरा मामला जिस तरीके से चलता है राज्य में, खास करके जो खर्च के लिए जो आकलन किए जाते हैं, जिस तरीके से इसका काम होता है, उसमें कहा जाता है कि अंतिम समय में बड़ी राशि खर्च की जाती है, तो इस पे कई आरोप प्रत्यारोप भी होते रहे हैं।
जी।
मुझे लगता है कि थोड़े जब जब ये अंतिम क्लोजिंग के समय आएगा, जब सारी योजनाओं को लेकर अंतिम दौर में जब बातचीत की जाएगी, तब पता चल पाएगा कि आखिर बजट की राशि कितनी खर्च हो पाई है और कितना बच गया है। केंद्र सरकार की योजनाओं को भी कितना कारगर रूप से लागू कराने में सरकार मदद की है और साथ-साथ कहा जा सकता है कि कितनी राशि को कहीं ना कहीं गड़बड़ी हुई है, इसका भी आकलन जरूर किया जाएगा, क्योंकि विपक्ष लगातार सवाल भी खड़ा कर रहा था और फिर से एक बार सवाल खड़ा करने की कोशिश जरूर करेगा। तो मुझे लगता है कि थोड़ा इंतजार करना चाहिए, जैसे ही आंकड़ा सामने आ जाता है तब हम लोग इस पे चर्चा ज्यादा कर पाएंगे।
जी।
जी
बिल्कुल, बजट सत्र की बात हो रही है तो इस बार के जो सत्र चलेगा, सत्र में कौन-कौन से मुद्दे विपक्ष की तरफ से उठाए जाते हैं जा सकते हैं सरकार को घेरने के लिए?
देखिए, सबसे बड़ी बात कही जा सकती है कि विकास की योजनाओं को लेकर लगातार सवाल खड़े किए जाते रहे कि राज्य में विकास की स्थिति अगर तेजी से नहीं आगे बढ़ाई गई तो राज्य में ना तो रोजगार आएगा, ना ही अर्थव्यवस्था दुरुस्त होगी। तो ऐसे में विकास की योजनाओं को कैसे जमीन पर, जमीनी स्तर पर ले जाया जाएगा, इस पर सवाल बीजेपी विपक्ष जरूर खड़ा करेगी और घेरने की कोशिश करेगी। उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान को लेकर चर्चा थी और कहीं ना कहीं विधि विभाग की तरफ से भी एक संकेत दिए गए थे सरकार को और साथ-साथ राजभवन से भी वापसी हो गई है फाइल की। तो इस पर विपक्ष सवाल खड़ा करेगा कि आखिर क्यों नहीं एक बेहतर पॉलिसी बनाने की बात करे, रोजगार नीति को जोड़ने की कोशिश करे और साथ-साथ नक्सलवाद को लेकर जिस तरीके से राज्य में चर्चा पहले होती रही है कि कई इलाकों से नक्सली खत्म कर दिए गए हैं, लेकिन अभी भी कई इलाकों से इस तरह के संकेत मिल रहे हैं, आईईडी ब्लास्ट के माध्यम से अब नक्सली अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं।
जी।
तो इन सारे मुद्दों को लेकर सरकार घेरने की कोशिश करेगी। कानून व्यवस्था को लेकर जिस तरीके से हाल के दिनों में देखा गया था कि कई इलाकों में लड़कियों को जलाकर मारा गया या फिर उन पर अटैक किए गए, इन सारी चीजों को लेकर सरकार को घेरने में निश्चित तौर पर विपक्ष आगे आएगा और सदन के अंदर और सदन से बाहर दोनों जगहों पर विरोध प्रदर्शन देखने को मिल सकता है। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया राकेश इस अपडेट के लिए आपका। वहीं बिहार में एक बार फिर से कानून व्यवस्था पर बड़े सवाल खड़े हुए हैं। मामला राजधानी पटना के शास्त्री नगर थाना इलाके का है, जहां बेखौफ बदमाशों ने महिला से चैन स्नैचिंग और लूटपाट के दौरान चार लोगों को गोली मार दी। घटना बुधवार देर शाम देर रात साढ़े बारह बजे की बताई जा रही है, जिसमें कहा जा रहा है कि बाइक सवार अपराधियों ने चार लोगों से लूटपाट करने की कोशिश की। जब उन्होंने लूटपाट का विरोध किया तो बदमाशों ने उन्हें गोली मार दी। सभी घायलों को गंभीर अवस्था में पटना के निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जानकारी के मुताबिक मगध बॉयज हॉस्टल की संचालिका मीरा अपने हॉस्टल के चार स्टाफ के साथ रात में बाइक पर अपने घर जा रही थी, तभी नकाबपोश बाइक सवार अपराधियों ने उनको रोककर लूटपाट करने की कोशिश की। जब उन्होंने विरोध किया तो आरोपियों ने उन पर फायरिंग कर दी, जिसके बाद उन सभी को घायल अवस्था में अस्पताल में भर्ती कराया गया। पुलिस मौके पर पहुँची थी। हालाँकि उनके स्टाफ जो मौजूद था, अपराधियों का विरोध करने की कोशिश की गई, लेकिन उन्होंने सभी चार लोगों पर गोलियाँ बरसा दी, जिसके बाद पुलिस और मौके से बदमाश फरार हो गए। पुलिस मौके पर पहुँची, सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। लेकिन ये जो वारदात हुई है, इससे एक बार फिर ये साबित हो रहा है कि कैसे बिहार में जंगल राज दोबारा लौट रहा है। एक के बाद एक आपराधिक वारदातें सामने आ रही है। पुलिस इन अपराधों पर अंकुश लगाने में नाकामयाब साबित होती दिख रही है। ये पटना की, पटना से हाल ही में ये खबर आई है, जहाँ पर स्नैचिंग के दौरान बदमाशों ने चार लोगों पर फायरिंग कर दी। बदमाशों ने इन लोगों से लूटपाट करने की कोशिश की थी, विरोध करने पर बदमाशों ने इन पर फायरिंग कर दी। वहीं छपरा में मॉब लिंचिंग मामले पर केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस के तेवर नीतीश कुमार को लेकर नरम दिखे तो उनके भतीजे चिराग पासवान काफी गर्म दिखे। चिराग पासवान ने मामले को लेकर कहा, कोई भी हिंसा को जातीयता का रंग देना मुख्यमंत्री की राजनीति का हिस्सा लंबे समय से रहा है। ताजा घटना चक्र भी उसी का एक हिस्सा है। ऐसी घटना बिहार में घटित कैसे हो जाती है, इस बात का प्रदेश के गृह मंत्री जो संयोग से मुख्यमंत्री भी हैं, उनको जवाब देना चाहिए। इस बात का क्या समाधान है। इसके साथ ही चिराग ने यह भी कहा कि बिहार में अपराधियों के मन में कोई डर नहीं बचा है, इसका जवाब मुख्यमंत्री को देना है कि क्या कोई समाधान उनके पास है अपराध पर अंकुश लगाने को लेकर। तो चिराग पासवान ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर हमला बोला और कहा कि अपराधियों, बिहार में जो अपराधी हैं उनमें पुलिस प्रशासन का कोई खौफ नहीं है, बेखौफ होकर वो आपराधिक वारदातों को अंजाम देते हैं और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इसके लिए जवाब देना चाहिए। क्या इन अपराधों पर अंकुश लगाने के लिए उनके पास कोई समाधान है? वहीं केंद्रीय मंत्री पशुपति नाथ पारस ने छपरा जिले में हुई हिंसक झड़प को लेकर कहा कि घटना तो बिहार में ऐसी रोज होती हैं, जो भी कहा जाए वो कम है, ऐसे मामलों पर ध्यान नहीं देना चाहिए। छपरा लिंचिंग मामले पर पशुपति पारस का ये बयान सामने आया। उन्होंने इस घटना को लेकर कहा कि ऐसी घटनाएँ बिहार में रोज होती हैं, इसको लेकर जो कुछ भी कहा जाए वो कम है।
मैं एनडीए का सहयोगी दल हूँ। पूरे देश में, नागालैंड ही नहीं, पूरे देश में जहाँ कहीं भी चुनाव होगा एनडीए गठबंधन की जो राय होगी वही होगा। काम है विरोध करना। हम सरकार में हैं, एनडीए गठबंधन के हम पार्ट है। अमित शाह जी आ रहे हैं, हम लोग अपना संगठन बनाएंगे, विपक्ष अपना संगठन बनाएगा।
हिमांशु भैया लोगों ठीक है सर।
चुनाव लेकिन नहीं लड़ रहे, ये कंफर्म है। मैंने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को पत्र भी लिख दिया है, मैंने दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी कर दिया है कि हम लोग नागालैंड में चुनाव नहीं लड़ रहे। मैं एनडीए का सहयोगी दल हूँ। पूरे देश में, नागालैंड ही नहीं, पूरे देश में जहाँ कहीं भी चुनाव होगा एनडीए गठबंधन की जो राय होगी।
इस बीच एक और बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राज्यसभा में भाषण देंगे। दोपहर दो बजे राज्यसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन होगा। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। कल लोकसभा में उन्होंने भाषण दिया था, जहां जमकर उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधा था। कल लोकसभा में जमकर राहुल गांधी को लेकर उन्होंने निशाना साधा। कई जो मंगलवार को राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अडानी को लेकर जो सवाल किए थे, कल उन सभी का जवाब प्रधानमंत्री ने लोकसभा में दिया था। और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दोपहर दो बजे राज्यसभा में चर्चा करेंगे।
संबोधन होगा दोपहर दो बजे राज्यसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, जहाँ पर राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राज्यसभा में भाषण देंगे। दोपहर दो बजे राज्यसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन होगा, जहाँ पर राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा करेंगे पीएम मोदी। कल उन्होंने लोकसभा में भाषण दिया था। मंगलवार को राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अडानी को लेकर जो कुछ भी सवाल किए थे और उनके रिश्तों के बारे में जो कुछ सवाल किए थे, उनका जवाब कल लोकसभा में प्रधानमंत्री ने दिया था और आज दोपहर दो बजे राज्यसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भाषण देंगे। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा 16 फरवरी को होने वाले त्रिपुरा विधानसभा चुनाव के लिए आज घोषणा पत्र जारी करेंगे। सूत्रों के मुताबिक पार्टी ने घोषणा पत्र में कई नए बिंदु जोड़े हैं। त्रिपुरा में 60 विधानसभा सीटों के लिए मतदान 16 फरवरी को एक ही चरण में होना है। मतदान मतगणना 2 मार्च को होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 11 फरवरी को चुनाव प्रचार के लिए त्रिपुरा जा सकते हैं। मोदी सरकार हमेशा पूर्वोत्तर के विकास के बारे में सोचती है। उनका दृष्टिकोण राज्य और सबसे महत्वपूर्ण युवाओं का विकास है। घोषणा पत्र जारी करने के बाद नड्डा का एक जनसभा को संबोधित करने का कार्यक्रम भी है। जेपी नड्डा पहले त्रिपुरा सुंदरी मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा आज त्रिपुरा जाएँगे, जहाँ पर आज त्रिपुरा के लिए विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी अपना मैनिफेस्टो जारी कर सकती है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा मैनिफेस्टो जारी करेंगे, जहाँ पर युवाओं के लिए, किसानों के लिए राहत या बड़ा ऐलान मैनिफेस्टो के जरिए हो सकता है। 16 फरवरी को त्रिपुरा में विधानसभा चुनाव है, जिसके लिए बीजेपी अभी से ही पूरी तैयारी में जुट गई है। जमकर चुनाव प्रचार किए जा रहे हैं। सभी संगठन ने जो भी दिग्गज नेता हैं उन सभी को स्टार प्रचारक बनाया है और वो सभी चुनाव प्रचार के लिए मैदान में उतरे हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यहाँ पर प्रचार के लिए आए, गृह मंत्री अमित शाह, राजनाथ सिंह, सभी को स्टार प्रचारक बनाया गया है और वो त्रिपुरा में चुनाव प्रचार करेंगे।
वहीं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath global investor summit को लेकर उन्होंने एक बयान दिया और कहा कि देश और विदेश से भाग लेने वाले हजारों निवेशकों को आवागमन में किसी प्रकार की यातायात की असुविधा बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। राजधानी लखनऊ सहित प्रदेश के अन्य प्रमुख शहरों में बेहतर यातायात संचालन के लिए ऐसी व्यवस्था सुनिश्चित की जाए कि निवेशकों और आम नागरिकों को भी आवागमन में किसी प्रकार की असुविधा न हो। आवागमन में किसी भी क्षेत्र में ट्रैफिक जाम की स्थिति न बने और शिकायत या फिर ऐसी कोई शिकायत या जानकारी मिलती है तो संबंधित क्षेत्र में वरिष्ठ अधिकारी की जिम्मेदारी नियत कर उनके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। तो ग्लोबल इन्वेस्टर समिट को लेकर तैयारियां अपने अंतिम चरण में हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी कार्यक्रम स्थल का जायजा लिया और तैयारियों को परखा है, किस तरीके की तैयारियां की गई है और साथ ही अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए गए हैं कि आवागमन में किसी तरीके की परेशानी ना हो आम लोगों को भी और जो मेहमान देशों से विदेशों से ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में शामिल होने आएंगे उनको किसी तरीके की कोई असुविधा ना हो यातायात में, इसके लिए नियम बनाए जाएं और सभी तरीके की जो व्यवस्थाएं हैं उसको सुनिश्चित किया जाए। वहीं ग्रेटर नोएडा में एक दर्दनाक हादसा देखने को मिला। रोडवेज बस ने सात लोगों को कुचल दिया। हादसे में चार लोगों की मौत हो गई, तीन गंभीर रूप से घायल हो गए। बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं, ग्रेटर नोएडा में दर्दनाक हादसा देखने को मिला है। एक रोडवेज बस ने सात लोगों को कुचल दिया, जिनमें चार लोगों की मौके पर मौत हो गई, तीन लोग घायल बताए जा रहे हैं। घायलों को नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया गया है और इस हादसे पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने भी दुख जताया है। मृतकों के परिजनों को आर्थिक सहायता देने का ऐलान किया है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। मृतकों के परिजनों को दो दो लाख रुपए देने का ऐलान किया गया है। घायलों को पचास पचास हजार रुपए की सहायता राशि दी जाएगी। बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं, ग्रेटर नोएडा हादसे पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने दुख जताया है। साथ ही जो मृतक हैं उनके परिजनों को आर्थिक सहायता देने का ऐलान किया है। घायलों को भी पचास पचास हजार रुपए की आर्थिक सहायता दिए जाने की घोषणा की है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। और इस हादसे में चार लोगों की मौत हो गई, उनके परिजनों को दो दो लाख रुपए देने का ऐलान किया गया है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से। तो ग्रेटर नोएडा में आज सुबह एक दर्दनाक हादसा देखने को मिला था। वहीं लखनऊ से एक और बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं। राजाजीपुरम में मौत का सीसीटीवी वीडियो सामने आया है, जिसमें बाइक और स्कूटी में जोरदार टक्कर हो गई। हादसे में एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई। गंभीर हालत में ट्रॉमा सेंटर में भर्ती कराया गया है। घायल थाना तालकटोरा के ए ब्लॉक का पूरा मामला बताया जा रहा है, जहां पर एक स्कूटी और बाइक में जोरदार भिड़ंत हो गई है। तस्वीरें आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, कितना भयानक ये हादसा है, जिसमें एक स्कूटी और एक बाइक में जोरदार भिड़ंत हुई है।
और सीसीटीवी में भिड़ंत की ये तस्वीरें कैद हो गई हैं। लखनऊ के राजाजीपुरम का ये वीडियो बताया जा रहा है, जहाँ पर ये दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है। सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया ये हादसा। एक बाइक और स्कूटी में जोरदार टक्कर हो गई है। हादसे में एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई और गंभीर हालत में जो घायल है एक, उसको ट्रॉमा सेंटर में भर्ती कराया गया है। थाना ताल कटोरा के ए ब्लॉक का ये पूरा मामला है। तस्वीरें आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं लखनऊ में, जहाँ दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है। एक स्कूटी और बाइक सवार की आमने सामने जोरदार भिड़ंत हो गई है। हादसे में एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई और एक गंभीर रूप से घायल है, जिसको ट्रॉमा सेंटर में भर्ती कराया गया है। हादसे का सीसीटीवी फुटेज सामने आया है। तस्वीरें आप सामने देख रहे हैं अपने टीवी स्क्रीन पर, जिसमें कैसे एक बाइक और स्कूटी में जोरदार भिड़ंत हुई है। तो लखनऊ के राजाजीपुरम के थाना ताल कटोरा के ए ब्लॉक का ये मामला है, जहाँ पर ये बड़ा सड़क हादसा देखने को मिला है। सीसीटीवी कैमरे में ये पूरा हादसा कैद हो गया है। एक स्कूटी और बाइक सवार में जोरदार भिड़ंत हुई है। एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई है। तस्वीरें आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं किस तरीके से बाइक और स्कूटी में जोरदार भयानक भिड़ंत हुई है। वहीं जी ट्वेंटी मेहमानों के लिए वर्टिकल गार्डन बनाया गया है लखनऊ में। बता दें आपको, जल्द ही जी ट्वेंटी का समिट होने जा होने वाला है और मेहमानों के लिए वर्टिकल गार्डन बनाया गया है। आयोजन से पहले ही ये गार्डन धराशायी हो गया। बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं, जी ट्वेंटी मेहमानों के लिए वर्टिकल गार्डन बनाया गया और आयोजन से पहले ही ये वर्टिकल गार्डन धराशायी हो गया। सजावट के कार्यों पर सवाल उठने लगे हैं। ताज नगरी आगरा को उसकी खूबसूरती के लिए जाना जाता है और वो खूबसूरती यहाँ ताजमहल है। देश विदेश से लोग यहाँ देखने आते हैं। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। लगातार खबरों के लिए देखते रहिए इंडिया वॉइस।